Hello friends, MS coder में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे method overloading के बारे में, यानी कि compile time polymorphism के बारे में। तो यहाँ पर हमने एक क्वेश्चन लिखा हुआ है, explain compile time polymorphism with example. Compile time polymorphism को ही हम method overloading बोलते हैं। Compile time polymorphism is achieved through method overloading, यानी कि method को ओवरलोड करके हम compile time polymorphism को अचीव कर सकते हैं। The method overloading allows us to have more than one method with the same name but different parameter. जो method overloading होता है, यानी कि जो compile time polymorphism होता है, ये हमें क्या बोलता है कि आप सेम नेम के method को एक से ज़्यादा बार यूज़ कर सकते हो, लेकिन उनका नेम सेम होना चाहिए और जो उनके पैरामीटर होते हैं वो डिफरेंट होने चाहिए। जब ऐसा सीन होता है कि एक सेम नाम के बहुत सारे method होते हैं, लेकिन उनके जो पैरामीटर्स होते हैं, यानी कि आर्ग्यूमेंट होते हैं, वो डिफरेंट होते हैं, तब हम उसको बोलेंगे method overloading या compile time polymorphism बोलेंगे। This process is executed during compile time, that's why it is known as compile time polymorphism. जब भी हम method overloading का कोडिंग लिखते हैं तो ये कंपाइल टाइम पे ही क्या हो जाता है, इसमें प्रोसेस हो जाता है, यानी कि ये एग्जीक्यूट हो जाता है। तो इसीलिए हम क्या बोलते हैं, इसको compile time polymorphism बोलते हैं। तो यहाँ पर देखिए compile time polymorphism यानी कि method को ओवरलोड करने के लिए हमारे पास कुछ कंडीशन होती है, हमें उन कंडीशन को फुलफिल करना होता है। जो पहला कंडीशन होता है, name of method should be same, यानी कि जो मेथड्स होते हैं उनके नेम सेम होने चाहिए। जैसे मैं एक method ले लेता हूँ यहाँ पर ऐड करके, ये हो गया पब्लिक वॉइड ऐड method हो गया, ये इसकी बॉडी हो गई। अगर मुझे इसको ओवरलोड करना है तो जब मैं क्या करूँगा, इसी method को एक बार और डिक्लेयर कर दूंगा पब्लिक वॉइड और इसका नेम यहाँ पर सेम रखूंगा। अगर ये सिचुएशन बनती है हमारे प्रोग्राम के अंदर कि एक नाम का method आपको एक से ज़्यादा बार दिखाई देता है, तो आप वहाँ पर समझ जाइएगा कि यहाँ पर method overloading का कॉन्सेप्ट दिया गया है। डिफरेंट टाइप, और जो सेकंड कंडीशन होगी यहाँ पर डिफरेंट टाइप ऑफ पैरामीटर या फिर डिफरेंट नंबर ऑफ पैरामीटर, मतलब जो नेम है वो तो सेम होने चाहिए, लेकिन उनके जो method के अंदर जो पैरामीटर हम देते हैं या तो उनके डेटा टाइप डिफरेंट होने चाहिए या फिर उनके नंबर ऑफ पैरामीटर डिफरेंट होने चाहिए। जैसे सपोज कीजिए कि यहाँ पर जो ऐड नाम का method लिया हुआ है हमने, तो यहाँ पर हम आर्ग्यूमेंट पास कर रहे हैं इंटीजर टाइप का, इंटीजर टाइप का ले लिया हमने वेरिएबल ए, और यहाँ पर हम क्या ले लेंगे फ्लोट ए, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा फ्लोट ए। तो अब आप देख सकते हो कि नेम सेम है लेकिन इनके जो पैरामीटर है वो डिफरेंट है, इनका दोनों का डेटा टाइप क्या है, अलग अलग है। या फिर हम ऐसा कर सकते हैं कि इस ऐड के अंदर यानी कि इस ऐड नाम के method को हम दो पैरामीटर दे दें, दोनों इंटीजर टाइप के, और इस method को हम क्या दे दे, तीन पैरामीटर दे दे, तीनों इंटीजर टाइप के। तो यहाँ पर क्या होगा कि जो नंबर ऑफ पैरामीटर है वो डिफरेंट हो जा रहे हैं। एक method को हमने क्या दिया, दो पैरामीटर दिया और दूसरे method को हमने तीन पैरामीटर दिया। तो ये दूसरी कंडीशन भी आपको ध्यान में रखना है जब आप method overloading का कॉन्सेप्ट यूज़ करोगे। और नेक्स्ट यहाँ पर जो कंडीशन बनती है, method must be into same class, यानी कि जब हम method overload करना चाहते हैं, यानी कि compile time polymorphism को अचीव करना चाहते हैं, तो ये कॉन्सेप्ट केवल एक ही क्लास के अंदर यूज किया जाता है। यानी कि आपने कोई एक क्लास बनाई ए नाम की, तो उसी के अंदर अगर आप method ऐड नाम के method यूज कर रहे हो multiple time same name with different parameter, then it will be compile time polymorphism. तो चलिए अब हम इसका एक सिंपल सा प्रोग्राम बनाकर देख लेते हैं। फ्रेंड्स, आ गए हैं हम अपने लैपटॉप की स्क्रीन पर और यहाँ पर हमने एक प्रोग्राम बनाया हुआ है। यहाँ पर आप देख सकते हो कि एक क्लास बनाया है overloading के नाम से, और यहाँ पर हमने तीन method बनाए हुए हैं। एक ये है method और एक यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा और एक लास्ट में method दिखाई दे रहा होगा। इन तीनों method के नेम यहाँ पर सेम है, इसका भी नाम सम है, इस method का भी नाम सम है और इस method का भी नाम सम है, लेकिन यहाँ पर जो इनके पैरामीटर्स हैं वो डिफरेंट है। हमने डेफिनेशन में भी पढ़ा था कि जब मेथड्स के नेम सेम होते हैं और उनके पैरामीटर डिफरेंट होते हैं तब हम उसको बोलते हैं method overloading. यहाँ पर देखिए हमने एक भी आर्गुमेंट पास नहीं किया है। ये जो नेक्स्ट वाला method है यहाँ पर दो पैरामीटर पास किए हैं और जो लास्ट का method है यहाँ पर तीन पैरामीटर पास किए हैं। तो चलिए अब हम इन method को कॉल करा के देखते हैं कि किस तरह से एक method के अलग-अलग आउटपुट आपको देखने को मिलेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पर overloading क्लास जो है इसके अंदर हमने डिफाइन किया हुआ है इन मेथड्स को। ये हमने देखा भी था डेफिनेशन के अंदर कि method overloading method को अचीव करने के लिए जितने भी मेथड्स होते हैं वो विद इन द क्लास होने चाहिए, मतलब एक ही क्लास के अंदर वो मेथड्स मौजूद होने चाहिए। तो यहाँ पर हम पहले इसका ऑब्जेक्ट बना लेते हैं overloading क्लास का, ओ बी जे करके बना लेते हैं हम इसका न्यू, और यहाँ पर भी ले लेते हैं overloading. अब यहाँ पर देखिए ओ बी जे से हम कॉल कराएंगे सम method को। अब यहाँ पर सम method को हमने कॉल कराया और यहाँ पर कोई भी हमने आर्ग्यूमेंट पास नहीं किया है। तो यहाँ पर सबसे पहले कंपाइलर चेक करेगा कि ओ बी जे जो क्लास ऑब्जेक्ट है ये किस क्लास का ऑब्जेक्ट है, overloading क्लास का। तो कंपाइलर चेक करेगा overloading क्लास के अंदर सम नाम का method है या नहीं। तो वो overloading क्लास के अंदर आएगा तो उसको सम नाम के यहाँ पर तीन method दिखाई देंगे। तो वो फिर से यहाँ पर चेक करेगा कि इनमें से कौन सा method ऐसा है जिसका सिग्नेचर इस वाले method से यानी कि कॉलिंग method से मैच कर रहा है, यानी कि इसके अंदर एक भी आर्ग्यूमेंट नहीं है, तो वो यहाँ पर चेक करेगा कि ऐसा कौन सा method है जिसके पास एक भी आर्ग्यूमेंट नहीं है, तो वो उस method को कॉल कर देगा। तो एक बार इस प्रो-, प्रोग्राम को हम रन करके देख लेते हैं, फिर आगे इसकी जो डीप में समझने की कोशिश करेंगे कि इसका आउटपुट क्या आता है। तो यहाँ पर देखिए आउटपुट क्या है आया यहाँ पर, नथिंग टू ऐड। तो ये नथिंग टू ऐड यहाँ से आया है, ये वाला जो लाइन है इससे आपको आउटपुट मिला है। क्यों मिला है? क्योंकि यहाँ पर हमने एक भी पैरामीटर पास नहीं किया है, तो इसलिए कंपाइलर ने इस method को कॉल किया है। अगर इसी method के अंदर हम आर्ग्यूमेंट्स पास कर देते हैं, टू और फोर पास कर दिया, तो अब की बार कंपाइलर क्या करेगा, चेक करेगा कि ऐसा कौन सा method है जिसका नाम सम है और वो दो पैरामीटर ले रहा है। तो यहाँ पर इस वाली लाइन पर आकर, यानी कि ये जो method है यहाँ पर आकर वो समझ जाएगा कि इस method को कॉल करना है, क्योंकि ये method इसका नेम भी सेम है और ये दो इंटीजर टाइप के पैरामीटर भी ले रहा है। तो यहाँ पर जब हम इसको रन करेंगे तो यहाँ पर देखिए आउटपुट आपको क्या देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आउटपुट में क्या मिल रहा है, सिक्स मिल रहा है। सिक्स क्यों मिल रहा है? क्योंकि यहाँ पर हमने टू पैरामीटर्स पास किए हैं, that is two and four. जब इसको सम करेगा तो यहाँ से वो सिक्स मिल जाएगा। अगर मैं यहाँ पर एक और पैरामीटर पास कर देता हूँ सेवन, तो अब की बार वो चेक करेगा कि ऐसा कौन सा method है जिसका नाम सम है और वो तीन पैरामीटर ले रहा है। तो आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगा, इस वाली लाइन पर आकर वो समझ जाएगा कि इस method को कॉल करना है। तो एक बार से फिर से अपने प्रोजेक्ट को, इसको प्रोग्राम को रन करते हैं। रन करने के बाद अब की बार देखिए यहाँ पर आउटपुट क्या मिल रहा है, थर्टीन मिल रहा है। तो इस तरह से हम एक ही method को ओवरलोड कर सकते हैं। जब हमें इस method की ज़रूरत होगी, यानी कि ऐसे method की ज़रूरत होगी जिसमें कोई भी पैरामीटर हमें देने की ज़रूरत ना हो, तब तो ये इस method को कॉल करेंगे। जब हमारे पास दो पैरामीटर होंगे तब हम इस method को कॉल करेंगे, और जब हमारे पास तीन पैरामीटर होंगे तब हम इस method को कॉल करेंगे। तो आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा कि method overloading क्या होता है। आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही रखते हैं। नेक्स्ट वीडियो में जो java के दूसरे कॉन्सेप्ट हैं उनको जानेंगे। अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इस वीडियो को लाइक करके इस चैनल को ज़रूर subscribe कर लीजिएगा। Thanks for watching.